हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का T2thepoint के Current Affairs के सेशंस में। हमने पिछले वीडियो में जो है conference of parties 21 के बारे में बात किया हुआ था, जो कि पेरिस एग्रीमेंट 2015 का या फिर पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड जिसे हम कहते हैं, जिसका आउटकम था। तो इस वीडियो में हम conference of parties 24 के बारे में बात करेंगे, जो कि KATOWICE Poland में हुआ था, जो कि 2018 में था, और ये भी जो है यूनाइटेड नेशंस क्लाइमेट चेंज का ही एक कॉन्फ्रेंस था। तो आइए जानते हैं कि इस conference of parties number 24 या फिर KATOWICE 2018 का आउटकम क्या था, दरअसल इसका रीजन क्या था और किस तरीके के रिजल्ट जो है हमें यहाँ पर देखने को मिले। तो आइए शुरू करते हैं। It is 24th meeting of Conference of Parties, which is supreme body of a United Nations Framework Convention on Climate Change. हमने ऑलरेडी UNFCCC के बारे में एक वीडियो बनाया हुआ है, मैं आपसे रेकमेंड करूंगा कि आप जाकर वो वीडियो देखें तो आपको, ताकि आपको पता चले कि दरअसल ये UNFCCC है क्या और ये करता क्या है। और हमने पिछले वीडियो में भी conference of parties के बारे में देखा, क्योंकि ये सुप्रीम बॉडी है UNFCCC का, जो कि हर साल जो है या फिर जब कभी भी ज़रूरत पड़े वो मिलते हैं, डिस्कस करते हैं, डिबेट करते हैं और किसी भी तरीके के नए रूल्स रेगुलेशंस वगैरह लाना हो वो सभी के बारे में वो बात करते हैं। Poland was the president of Conference of Parties 24 and it was its fourth time being the COP president. तो पिछले हमने देखा conference of parties 21 Paris में था, तब वहां पर लीडर फ्रांस था, तो यहाँ पर Poland में चल रहा है, तो जाहिर सी बात है कि Poland जो था वो conference of parties 24 का लीडर था। KATOWICE भी दरअसल Poland का ही एक सिटी है। Conference of Parties 24 aimed to bring a set of rules to implement the Paris Agreement. हमने पिछले वीडियो में जब पेरिस एग्रीमेंट के बारे में बात किया तो हमने देखा कि एक क्लाइमेट अकॉर्ड दिया गया था। ये कहा गया था कि प्री इंडस्ट्रियल लेवल्स 2.0 डिग्री सेल्सियस या फिर 2 डिग्री सेल्सियस के अंडर ही ग्लोबल टेम्परेचर मेंटेन करेंगे और ट्राई करेंगे कि 1.5 डिग्री सेल्सियस के अंदर ही उसे लिमिट करें। लेकिन किस तरीके से करेंगे वो हमें पेरिस एग्रीमेंट में नहीं दिया गया। हमें ये तो कहा गया कि नेशनली डिटरमिन्ड कॉन्ट्रीब्यूशंस देने पड़ेंगे, लेकिन किस तरीके से होंगे, आ, किस किस कंट्री को जो है चाहिए कि किस तरीके से वो इस नेशनली डिटरमिन्ड कॉन्ट्रीब्यूशन को वो सेट करें, या फिर किस तरीके से पेरिस एग्रीमेंट को फुलफिल करने के लिए एक रूल बुक होनी चाहिए, उसके बारे में डिसाइड करने के लिए ये KATOWICE कॉन्फ्रेंस जो है वो रखा गया था। 196 countries and European Union participated in the Conference of Parties 24 and brought out a package of implementing uh, rules for the Paris Agreement called the KATOWICE Rule Book. तो 196 जो कंट्रीज थे UNFCCC के, जो कि पेरिस एग्रीमेंट को भी जिन्होंने एक्सेप्ट किया हुआ था, उन सभी ने जो है यहाँ पर पार्टिसिपेट किया हुआ था और KATOWICE rule book को जो है उन्होंने एक्सेप्ट किया हुआ था। That enables the implementation of 29 articles of Paris Agreement. तो पेरिस एग्रीमेंट के तहत हमें अलग अलग 29 इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स देखने को मिले थे, तो उसके रिलेटेड या फिर उनसे रिलेटेड एक रूल बुक जो है प्रोवाइड करना या फिर प्रोड्यूस करना ही conference of parties 24 का एम था।
Main points about KATOWICE Rule Book of Conference of Parties 24 are: it comprises the steps that each member nation is required to take to fight global climate change. Nationally determined contributions हमने पिछले चैप्टर में ही या फिर पिछले वीडियो में ही इसके बारे में बात किया हुआ है। मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि आप जाकर वो वीडियो देखें ताकि आपको इसके बारे में भी डिटेल में पता चले। तो जाहिर सी बात है कि ये कटोवाइस रूल बुक बताता है कि हर मेंबर नेशन को किस तरीके के स्टेप्स लेने चाहिए ताकि वो ग्लोबल क्लाइमेट चेंज से लड़ाई कर सकें। It operationalizes the provisions of Paris Agreement by mentioning the process and guidelines to implement it. Paris Agreement ये तो बताता है कि प्रोविजंस क्या हैं, आपने देखा कि 29 इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, लेकिन वो आर्टिकल्स को किस तरीके से ऑपरेशनलाइज कर सकते हैं, किस तरीके से उन्हें प्रैक्टिस में ला सकते हैं, इसके बारे में हमें कटोवाइस रूल बुक बताता है। The scope of an amendment has been given to the KATOWICE rule book. तो कटोवाइस रूल बुक को अगर हम चाहें तो उसे अमेंड भी कर सकते हैं, इस तरीके का स्कोप भी जो है conference of parties 24 से दिया गया था। Where the Paris Agreement only mentions the need of the rules that each country should devise as a part of global climate change, KATOWICE Rule Book specifies what action can be included in the action plan, how and when to submit them, that is nationally determined contributions. तो A to Z Paris बस ये कहता है पेरिस एग्रीमेंट कि हर कंट्री को चाहिए कि वो अपना स्पेसिफिक कंट्रीब्यूशन क्या है, नेशनली जो जो वो लोग डिटरमाइन करते हैं वो कंट्रीब्यूशन देना चाहिए, लेकिन किस तरीके से वो नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस होंगे, किस तरीके से आप सेल्फ असेस करेंगे, किस तरीके से इंक्लूड किया जाएगा, एक एक्शन प्लान क्या होगा, उसे कब और क्यों किस तरीके से सबमिट किया जाएगा, इन सभी के बारे में कटोवाइस रूल बुक जो है डील करता है। क्रिटिसिज्म, तो कटोवाइस रूल बुक दरअसल बहुत ही बुरी तरीके से क्रिटिसाइज किया गया था क्योंकि इसका रिजल्ट जो था वो दरअसल उतना अच्छा नहीं था जिस तरीके से उसे एक्सपेक्ट किया गया था। IPCC, that is Intergovernmental Panel on Climate Change, special report on the impact of global warming of 1.5 degrees Celsius above pre-industrial levels, countries could not conclude as to how to recognize it. अगर आपको पता हो तो 2017-18 में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आई थी IPCC के द्वारा। तो उस IPCC के स्पेशल रिपोर्ट में ये कहा गया था कि ऑलरेडी ग्लोबल वार्मिंग के जो लेवल्स है वो 1.5 degree Celsius above pre industrial level जो है वो हिट होने जा रहे हैं, यानी कि very soon we will be achieving this, या फिर एज ऑफ नो कई जगह जो है हमें इस तरीके का टेम्परेचर बहुत ही आसानी से देखने को मिल रहा है। तो कंट्रीज जो थे, मेंबर पार्टीज जो थे UNFCCC के, वो पता नहीं कर रहे थे या फिर वो वो किसी भी तरीके के एक कंक्लूजन पर नहीं आ रहे थे कि इसे इस रिपोर्ट को किस तरीके से रिकॉग्नाइज कर सकें, यानी कि एक कंसेंसस उनके बीच नहीं था इसे लेकर। Though the push for climate change action was mentioned, there was no clarity for the same. जैसे कि मैंने कहा कि कंसेंसस नहीं थे तो किस तरीके का अग्रीमेंट या फिर अरेंजमेंट बना सकेंगे। क्लाइमेट चेंज के लिए कुछ ना कुछ एक्शन तो जरूर करना था, लेकिन किस तरीके से करेंगे इनके पास कोई भी क्लैरिटी नहीं थी। No defined plan has been brought forward, leaving many NGOs disappointed. बस रूल बुक दिया गया, लेकिन किस तरीके से उस रूल बुक को जो है आप इंप्लीमेंट करेंगे उसके बारे में कुछ नहीं बताया गया। The rules for voluntary market mechanism could not be agreed upon. Voluntary या फिर नॉन लीगली बाइंडिंग जब हम कहते हैं तो इस तरीके के ज़्यादातर अग्रीमेंट्स या फिर रूल्स वगैरह ये यूजलेस होते हैं क्योंकि कंट्रीज उन्हें सीरियसली नहीं लेते। तो इस वॉलेंटरी मार्केटिंग मार्केट मैकेनिज्म को लेकर भी कई लोगों ने, कई एनवायरमेंटलिस्ट ने, कई इंपॉर्टेंट एनजीओ ने खेद जताया हुआ था कि ये बस एक शो ऑफ था, इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं था। ये थी चंद बातें आपको जाननी थी conference of parties 24 के बारे में, जो कि KATOWICE Poland में चला हुआ था 2018 में। Thank you for watching my video.